आलो गत्चों, आज अपन अच्छा ग्यारवी का लेखा सास्त पढ़ेंगे, मैं दीती शर्मा आपको, इसके पहले आपने लेखा सास्त के जमप पढ़ा है, पिषेस्त थाएं, लेखा सास्त्र का क्या आर्थ होता है और कौन-कौन से इसमें सब्द का उप्रयोग होता है लेखा बनाने के लिए इसके बारे में पढ़ा थे आज अपन पढ़ेंगे अन्य परिभासिक सब्द तो लेका सास्त्र में अन्य परिभासिक सब्द के क्या-क्या उप्योग होते हैं उनके वारे में पढ़ेंगे तो पहला है लागत किसी बस्तु को निर्वित करने में जो खर्श किया जाता है तो अपन कोई उत्पादन करते ह सबसे पहले अपनों क्या करना पड़ता है पच्छों खर्ट सबसे पहले अपन सोस्ते इसमें कितनी लागत आएगी बस्तु के निर्वित करने में जो खर्च किया जाता है उसे लागत करते हैं चार्ट इंस्टुट आफ मैनेस्मेंट एकाउंट लंडनने लागत सब्त को परिवासित किया है लागत वह वास्तिविक बहरासी जो निस्टित बस्तु अत्वा क्रिया पर आप आरुप है उधारण के लिए आप माननीजी किसी मसीन की लागत में मसीन के क्रेम हूले के अतलिक उसे लाने का भाड़ा मतलु अपन रान भाहर किसी भी कंपणई या किसी चुर्बाः भाहन भाल्ण उसकी स्थापना के वय में सम्लित किया जाता है तब इसे कहेंगे लागत कोई मसीन दिया अपन लाए उसके लिए अना तो उसके लिए अपन को भाड़ा लगेगा भाड़ा वहां उसकी स्थापना के वय में सम्लित किया जाता है वास्तों में वास्तविक या वैचारिक इसमें कोई फरक नहीं पढ़ता है, जो भुक्तान बास्तों में नहीं हो रहा है, यह वैचारी भुक्तान है, वैवास्तिविक हो या वैचारी, इनमें कोई फरक नहीं पढ़ता, जो भुक्तान बास्तों में नहीं हो रहा है, वैचारी भुक्तान होगे, इसमें कोई फरक नहीं होता है, कि भुक्तान बास्तों में नहीं हो रहा है उधारण के लिए स्वेम के कार खानी का किराया यह स्वेम नियोजित पुझी पर व्याद तो अबन स्वेम को आपना स्वेम का होगा ना उसमें भी क्या होती है अब अब प्रमानित करने हैं तु प्रपत्र तयार करना पड़ता है जो वो कहलाता है प्रमानित कहलाते हैं पताब क्रैविक्रे जो अपन ने बस्तु का क्रैविक्रे किया धन का लेंदेन किया उसको प्रमानित करने है तो एक प्रपत्र तयार किया जाता है उसे क्या करते हैं प्रमाना वीजग रकम बुक्तान की जसी आदी प्रमाणित करने मतलब करे जाते हैं तो तीसरा है माल तो सबसे पहले आप उनको वस्तु का उत्पादन करेंगे या कोई भी करेंगे तो आप उनको माल किया वशकता है तो लेखांकर में माल माल सब्द का भी प्रयोग किया जाता है जिस बस्तु का व्यापार में क्रैविक्रै किया जाता है उसे बस्तु का माल कहते हैं अपन कोई बस्तु का व्यापार सुरू करेंगे तो अपन सबसे पहले बस्तु का क्या करते हैं ट्रैविक वै तो उसे माल कहा जाएगा, फिर है पुण्जी गर्दवेट जो पुण्जी के माद्यम सिपिये जाते हैं मैं पुण्जी गर्दवेट वैपाल हैं तो इस्थाई समपत्थी खरीदने, समपत्थी की कारेचंदा बढ़ाने, बैपाल का विकास करने अथवा पु उसी कालचंता को बढ़ाने के लिए, बैपार का विकास करने के लिए, सबसे पहले अपन को ताय कि आप शक्ता पड़ेगी फूंजी की, उसे क्या कहेंगे अपन, फूंजी प्यास बै रहें के लिए, फिर है आगम गत्वे, बैपार हे तू माल खरीदने, बनाए गए इस्थ माल खरीदने के लिए, बैपार हे तू माल खरीदने के लिए, उस बैपार कांस, के लिए आप विकास करने। को और याद को इंपर आपका होगा सबसे पहले हैं से पुस्त पालन से आप क्या समझते तो तो दो घटनाओं को निश्चित नियूमों के नुसार आप क्या करते वो निरधारीं पूस्तक में लिखने की कला को पुस्त पालन कहते हैं मतलब जो उस्तिपालन की निदेज़िक उस्तिपालन के लिखने की कहलाद को में कि किया ह suggests ने मतलब आप लेखांकन से क्या संढ़्ज़ते क्या हैं। लेखांकन वैवसाइक इवं वैवसाइक घटनाओं के मौकित रूप का लेखन है। वर्गी करन समचिप्ति करन परिनाम की व्याख्या निर्वाचन सूचना संबंदित पक्षों को संप्रेशित करने की विधी है जो लेखांकन पदती है वै घटनाओं के मोफिक रूप का लेखन वर्गी करन समचिप्ति करन और परिनामों की व्याख्या और निर्वाचन करना और सूचना संबंधी पक्चु को प्रेशित करने की विधी है फिर लेखांकन का अंतिम उत्पात क्या है लब जो लेखांकन उसका अंतिम उत्पात क्या होता है निर्मानी है उसमें ब्यापार खाता लाभानी खाता एवं चिठ्था लेखांकन का अंतिम उत्पात होता है तो लेखांकन का अंतिम उत्पात क्या है लाभानी खाता और चिठ्था लेखांकन का अंतिम उत्पात है फिर लेखांकन की सूचना में बाहरी उप्योग करता कोन है को युआ लेकांगे से बाहर ही उपयोग करता है नो लेकांगे सुचना के बाहती उपयोग करता था बिन्योग बर्ग लेके कर्मचारी संगठन ग्राहक यहां लेंदा यह एवं ल्ण दाता व्यूंस अपको वे, जो आपको लिद्रिव साहिकिए व्यूद देते maar आप के बाद आपसे लेंदार है ना सरकार एक अनुषंधान आधि को संवित किया जाता है तो जो लेंदान बाहरी उप्रयोग करता कौन-कौन होते हैं संगटक, ग्राहक लेंदार एबम रिंदारता सरकार एबम अनुषंधान करता आधी को समलिद किया जाता है काओ में बाहरी उप्लोड करता है फिर लेखांकन की सूचना विधी क्या होती है लेखांकन को वयवसाई की भासा में समझ जाता हूँ तब जो लेखांकन है जबासा होती है उनका मुठ पुद्रिश क्या होता है संभाहन के साधन के मत्या Come here करना उसी प्रकार लेखांकन भी वेबसाइग क्रियां की लब जो लेखांकन है वेबसाइग क्रियां off को कवेशे संवंदि समस्त सूचनाओं को प्रदान करने को करता है तो वेशे संवारे चोities समस्त पक्षों पर लेखांकन होता है वो है क्या करता है प्रदान करता है यूड़ कारियों को लिखांकन के दो कारी होते हैं नीमित लेखांकन और वित्य लेखांकन अब बैपार में कुछ आगम ऐसे होते हैं जो दिन में बैपार को अधेख वर्षों तक उप्रयोगीता प्राप्त होती है तब जो आगन बैव होते हैं इसे बैपार में इनसे जिन में बैपार में अनेक वर्षों तक उसी क्या होती है उप्रयोगीता रहती है ऐसे वह कि संपूर गासी को वेशिय को फिरेगार वर्स में लावहानी लिखा जाता है बनता बलकि कुछ भात आने वाली वर्सों में लावहानी खाते के लिए इसठीद कर दियå जाते हैं ऐसे में जो कुछ भाग मैं आने वाली वर्सों के लिए लाभवनी खाते के लिए हैं बट्टे के दो भागों में बाटा जाता है, तो ब्याबारिक बट्टा और नगत बट्टा, बट्टे को किते भागों में बाट जाता है, दो भागों में, क्या होते हैं, ब्याबारिक बट्टे और बट्टा और नगत बट्टा, ब्याबारिक बट्टे क्या होते हैं, विक्रेता द्वारा ग्राखक को माल की सूची, मूली पर दी जाने वाली रियायत या चूट, तो ज उसमें जो रियायत या छूट दी जाती है, उसे क्या कहते हैं, ब्यापारी बटा कहा जाता है, ऐसे थोग विक्रेता दुवारा, पुर्कर विक्रेता को माल की सूची, मूल में प्रतीसत या रियायत इसली दी जाती है, कि ताकि कुछ लाब अर्जित कर सके, आप देखिएग जो ब्यापारी होता है, फिर फूटकर में जब उसको बेज़ता है, तो उस पूरी के अंतर से क्या प्लाब तूटा है, लाब प्लाब तूटा है, इस प्रकार की चूट विक्रे बढ़ाने के प्रयोजन से दी जाती है, इस चूट को लेका पुस्तकों में नहीं किया जाता फिर है नगत बंटा, जब कोई ग्रहक अपने रिंड का उधार खरीदने के माल के मूल का बुद्दान नियत समय के पहले कर देता है, बतला कोई जब कोई ग्रहक होता है, अपने रिंड का उधार खरीदने के लिए माल का मूल नियत समय के पहले दे देता है, मतला अगर एक एक पहसे दिए लेकिन उस पैसे खोया आपने एक एक फ़ते के पहले दे में दूसरे सब्दों में मुपनरा Compare करते में समय जब कुछ रासी फुल भुक्तार्व घसे के ऐसे उति होती है तो कम प्रापति की रासी नगत बट्टा या रोकडी तो कोई वैसे लेफ वस्तुर के ख़रीकटे भुक्ता करन से कुछ समय पाद रासी का भुक्तार्व अपन करताम हमाली जहS new एक एप आप मिल गई आपको पूस में आपको रियायत, उसे क्या कहेंगे जैसे प्रसांत ने एख 2000 का मुखतान किया तो 980 रुपे प्राप्त किया तो वह 20 रुपे क्या होगा उसके मुखतान में रियायत दी गई इस तासी पो नाकट जयक्टी की पास 20 रुपए होगी बट्टे की राजी प्रसांत के लिए लाव है जो 20 रुप उसने बचाए जो बट्टे में बाज से क्रापत हुए वह उसके लिए क्या है लाव हो इस तो भुकतान करने वाले व्यक्ति के लिए क्या है थानी है बच्चों यह जो कॉस्टन आंसर आपको बताए है इनको आप कॉपी में लिखोगे याद करोगी इन ही प्रश्णों पर आपका टैस्ट होगा धन्यवाद